कमिंग सर, आइए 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 सर, आइए आइए आइए। आपका स्वागत है सिकंदरा थाना में, आइए।
जमुई में 18 साल का एक लड़का बिना यूपीएससी परीक्षा पास किए आईपीएस ऑफिसर की वर्दी पहनकर घूम रहा था। आईपीएस बनने की खुशी में समोसा पार्टी कर रहा था। पुलिस को शक होने पर पूछताछ की गई तो युवक ने सनसनीखेज खुलासे किए। दरअसल फेक आईपीएस अधिकारी बने युवक मिथिलेश कुमार आईपीएस की वर्दी पहनकर और कमर में पिस्टल लटकाकर करीब दो लाख की बाइक में बैठकर घर से निकलकर समोसा खाने के लिए जब वह बाजार में रुका तो उसे देखने के लिए लोगों की भीड़ लग गई। मिथिलेश का हुलिया देखकर लोगों को कुछ अटपटा लगा तो किसी ने थाने में शिकायत कर दी। इसके बाद सिकंदरा थाना अध्यक्ष मिंटू कुमार सिंह ने मौके पर पहुंचकर उसे दबोच लिया। मिथिलेश कुमार ने बातचीत में बेहद गंभीर और चौंकाने वाले खुलासे किए। फेंक आईपीएस बने मिथिलेश कुमार ने बताया कि खैरा इलाके के एक मनोज कुमार सिंह नाम के व्यक्ति ने उसे पुलिस में नौकरी लगाने का ऑफर दिया था। उसने आईपीएस बनाने के लिए दो लाख रुपए लिए थे और उसके शरीर की नाप ली। उसके दूसरे दिन मनोज कुमार ने उसे बुलाकर वर्दी, बैच और पिस्टल दिया और कहा, आज से तुम आईपीएस ऑफिसर हो। इस गिरोह में कई लोग शामिल हैं। फर्जी आईपीएस बने मिथिलेश कुमार ने बताया कि उसने अपने मामा से उधार पैसे लेकर फर्जी आईपीएस बनाने वाले मनोज कुमार को दिए हैं। एसडीपीओ सतीश सुमन सिंह ने बताया कि मिथिलेश कुमार नामक युवक लखीसराय जिले के हलसी सराय थाना क्षेत्र के गोवर्धन बीघा गांव का रहने वाला है। फर्जी आईपीएस बने मिथिलेश कुमार को गिरफ्तार किया गया है। अगर मिथिलेश कुमार ने सही मायने में दो लाख रुपए देकर आईपीएस की वर्दी ली है तो जमुई पुलिस की सबसे बड़ी चुनौती ये होगी कि पुलिस उस गिरोह का भंडाफोड़ करे।
को आईपीएस की पुलिस वर्दी पहनकर थाना क्षेत्र में पाया गया था। पुलिस द्वारा शक के आधार पर उसे हिरासत में लेकर उससे पूछताछ की जा रही है। आसपास के ग्रामीणों एवं प्रत्यक्षदर्शियों से यह जानकारी प्राप्त हुई है कि वह व्यक्ति खैरा थाना क्षेत्र से अपने घर हलसी थाना क्षेत्र जा रहा था। पुलिस द्वारा पूछताछ कर सारे मामले की विस्तृत तफ्तीश की जा रही है और जल्द ही इस संबंध में विस्तृत सूचना आप सभी लोगों के साथ साझा की जाएगी।